नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है राहूल गांधी ने एक बार फिर मोधी सरकार को खेरा है राहूल गांधी ने केंदर पर संस्थाओं को कमजोर करने का आरोप लगाया है अमेरिका के ब्राउन युनिवरसिटी के आनलाइन वीडियो कांफरेंस के दोरान उन्होंने कहा कि संसथ में माइक बंद कर दिया जाता है उन्होंने दावा किया कि बीजेपी संसथों ने मुझे बताया कि वो संसथ में खुली बहस नहीं कर सकते उन्हें बताया जाता है कि क्या कहना है ये बिलकुल सीधी बात है कॉंग्रेस सांसेद राहूल गांधी ने अमेरिका के ब्राउन युनिवर्सिटी के प्रोफेसर आश्टोश वार्शनोय और छात्रों के साथ ओनलाइन बातचीत में ये दावा भी किया कि अगर कोई फेस्बूक और वाटसेब को नियंतरित कर सकता है तो फिर लोकतंतर खत्म हो सकता है उनसे अमेरिकी संस्था फ्रीडम हाउस और स्विडेन की संस्था वी डेम इंस्टिटूट की भारत के संदर्व में की गई हालिया टिपपणी के बारे में सवाल किया गया था उन्होंने कहा कि यह विदेशी ग्रूप है और भारत को इन समुहों की मुहर की जरुवत नहीं है लेकिन यहालाद इनकी कलपना से कहीं ज्यादा खराब है इंडिया इस मेनी दिफ्रेंट डाइवर्स व्यूपॉइंट्स गारणी विछुटोस्प झाक्षिर्स बड़ना माच्छिज ट 구독 немहांडियो बिफिर्टन ही इस थे स्टु शुट अव्ट घूपुटे WITH नैदे एन कादुट स्थ्रेश्ध टूछ एिए पूलने गूफ फुटुटस तब हई ग्टियोंतं अजियोंत़् हईंग को डटियोंत विर्षिसे वादा जूचैस्ट नियूचिए।। प्रापते हैंश। करते हैंश। कि एपने एिपने बूघता हैंश। वारी उने एपने एम्हान जाल्थिए। इमने एमें लाते हैंश। नियूचिए। तेंटेश्चीरष्ट उने बेलेख्यांट between our identities, between our languages, between our culture, between our states to occur, what I see is a determined attack on those institutions and a capture of those institutions. To me, if the negotiation between these states breaks down, then the idea of India breaks down. And the Congress Party represents 20% of our population. Other opposition parties together represent and a much bigger chunk than the Prime Minister and the BJP. But we're not given that room for negotiation. We're not given that room for conversation. That's what's changed. And as a politician, I require institutional support. I simply cannot operate without it. It's a fantasy if somebody thinks that I can operate or a democracy can operate without independent institutions. That we don't have anymore. That's why I classify it as an assault in India. रहुल गांधी ने ये भी कहा कि वो पार्टी में आंत्रिक लोकतंत्र पर जोर देते हैं और उन्होंने ये कभी नहीं कहा कि कॉंग्रेस में चुनाव नहीं होना चाहिए. कॉंग्रेस के पूर्वध्यक्ष ने ये भी कहा कि चुनाव सिर्फ वोट डालना नहीं है. ये उस narrative के बारे में हैं उन संस्थानों के बारे में हैं जो ये सुनिश्चित करते हैं कि देश में ढाचा ठीक प्रकार से चल रहा है या नहीं Congress नेता ने कहा कि हम भैंकर रूप से नौकरी की समस्याओं का सामना कर रहे हैं अगर ये समस्याओं नहीं हुई तो भारत उस वैश्पिक स्थिती में नहीं होगा जहां वो चीन से आने वाली चुनोतियों का सामना कर सके राहूल गांदी ने कहा कि लाखों लोग गाओं से शेहर की ओराते हैं हमें उनके लिए कुछ करने की जरुवत है उन्हें एक विजन देने की जरुवत है इसके लावर राहूल गांधी पार्टी के असंतुष्ट जीते इस नेताओं पर भी बोले उन्होंने कहा कि पार्टी में 20 लोगों का एक ग्रूप है जो पार्टी में अलग विचार रखते हैं क्या ये बीजेपी, बीएसपी या टीमसी में संभव है सोच अलग हो पर बातचीत होनी चाहिए इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया के साथ